हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे अगर आप भी इस्तेमाल करते हो फ़ोनपे और पेटीएम और आप Paytm Se Phonepe Me Paise Transfer करना चाहते हो यानी भेजना चाहते हो तो कैसे करते हैं, आइए जानते हैं। मैं आपको दो तरीके बताने वाला हूं और दोनों में से कोई भी तरीका आप इस्तेमाल कर सकते हो। सबसे पहला तरीका, अगर आपका फ़ोनपे अलग फ़ोन में है और पेटीएम अलग फ़ोन में है तो ये तरीका इस्तेमाल करें। आपको सबसे पहले अपने फ़ोनपे को ओपन कर लेना है। यहाँ पे आपको ऊपर की तरफ एक गोल आइकन मिल जाएगा, तो इस गोल आइकन पे आप टच करिए। यहाँ पे आपको मिलेगा माई क्यूआर कोड, इस पे टच करिए और आपके पास आपका क्यूआर कोड आ जाएगा। अब आप अपने दूसरे फ़ोन में पेटीएम चालू करिए, तो यहाँ पे हम पेटीएम चालू कर लेते हैं। तो ये रहा पेटीएम, हम इसे ओपन कर लेते हैं और यहाँ पे ओपन करने के बाद सिंपली आपको क्या करना है, आपको इसे स्कैन करना है, जैसे कि आप कोई क्यूआर कोड स्कैन करते हैं। तो यहाँ पे हम इसे कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप इसे स्कैन करिए। तो स्कैन करने के लिए आपको पता होगा स्कैन का ऑप्शन यहाँ पर भी आता है और नीचे की तरफ भी दिखाई देता है स्कैन क्यूआर कोड। तो आप पे पे ऑप्शन टच करें, यहाँ पे आपके पास आपका कैमरा ओपन हो जाएगा। तो आप इस क्यूआर कोड को इस कैमरे से स्कैन करें, तो हम करते हैं इसको, और यहाँ पे डिटेल आ चुकी है, ऑटोमेटिक सब कुछ सिलेक्ट हो चुका है, नंबर वगैरह। तो यहाँ पे कितने रुपए भेजने हैं वो सिलेक्ट कर लीजिए। तो यहाँ पे हम रुपये भेजते हैं पाँच रुपये और पे कर देते हैं। यहाँ पे कहेगा enter six digit UPI pin, तो आपको अपना यूपीआई पिन एंटर कर देना है जो भी आपने सेट कर रखा है। यूपीआई पिन डालने के बाद आपको राइट ऑप्शन पे टच कर देना है और यहाँ पे आपका जो पेमेंट है वो ट्रांसफ़र होने लग जाएगी और यहाँ पे आपका पैसे सेंड हो जाएंगे। और दूसरे वाले फ़ोनपे में आप चेक कर लीजिए अपने फ़ोनपे ऐप में कि पैसे आए कि नहीं। तो यहाँ पे हम चेक कर लेते हैं हिस्ट्री में जाके, तो यहाँ पे दिखा रहा है ये पाँच रुपये फ्रॉम रवि वर्मा। अब मैं आपको बताता हूँ दूसरा तरीका। दूसरा तरीका उन लोगों के लिए है जिनके पास एक ही मोबाइल है, यानी फ़ोनपे भी वो एक ही फ़ोन में चलाते हैं और पेटीएम भी उनके एक ही फ़ोन में है। यहाँ पे आपको अपना फ़ोनपे ऐप ओपन कर लेना है, गोल आइकन पे टच करना है और यहाँ पे आपको मिलेगा माई यूपीआई आईडी, इस पे टच करें। इस पे टच करने के बाद यहाँ पे आपको आपकी यूपीआई आईडी शो करा देगी। तो यहाँ पे हमारी यूपीआई आईडी शो करा रही है, देख सकते हैं पहली वाली। आपको इसे नोट डाउन कर लेना है, यानी आपको इसे सही से याद कर लेना है। इसके बाद आपको पेटीएम में जाना है, चाहे आपके पास कोई से भी फ़ोन हो, तो पेटीएम में जाएं। तो पेटीएम में जाने के बाद आपको ऊपर की तरफ मिल जाएगा send money to bank account UPI वाला ऑप्शन, इस पर टच करें। इस पर टच करने के बाद यहाँ पे कहेगा सर्च नेम और मोबाइल नंबर, तो यहाँ पे आपको मिलेगा टू यूपीआई आईडी, इस पर टच करिए। और आपने जो यूपीआई आईडी यहाँ पे डाली थी यानी देखी थी फ़ोनपे ऐप की अपनी, वो यहाँ पे डाल दीजिए। तो यहाँ पे हम डाल देते हैं अपनी यूपीआई आईडी। तो हमने अपनी यूपीआई आईडी यहाँ पे डाल दी है। प्रोसीड पे आपको टच करना है और यहाँ पे उस व्यक्ति का नाम आ जाएगा जिसके नाम से ये होगा। फिर यहाँ पे आपको मिलेगा नीचे पे ऑप्शन, पे ऑप्शन पे टच करिए। कितने पैसे आपको भेजने हैं वो देख लीजिए, हम पाँच रुपये भेजेंगे। और यहाँ पे आ चुका है, ऊपर आप देख सकते हैं वही यूपीआई आईडी दिखा रहा है। और पे ऑप्शन पे टच कर दीजिए और आपकी जो यूपीआई आईडी है यानी यूपीआई पासवर्ड वो डाल दीजिए। तो हम डाल देते हैं। फिर आपको राइट ऑप्शन पे टच करना है, थोड़ा सा वेट करना है और यहाँ पे पेमेंट होने लग जाएगी और हमारी पेमेंट सक्सेसफुल हो चुकी है। और यहाँ पे हमारे पैसे हमारे फ़ोनपे ऐप में पहुँच चुके हैं। वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं किसी और नई वीडियो में।